करेंगे। अब हम जो अगला पॉइंट डिस्कस करेंगे वो टाइप्स ऑफ वेस्ट के बारे पे, types of, sorry, types of nitrogenous waste का बात करेंगे। Types of nitrogenous waste, types of waste तो हम पढ़ा ही चुके हैं, लेकिन नाइट्रोजनस वेस्ट को हमें एनसीईआरटी ने बोलना है, थोड़ा डिटेल में पढ़ा दो, ठीक है, इसलिए थोड़ा डिटेल में पढ़ा रहे हैं। ओके, देखो अभी सो, जिस ऑर्गन में, जिस, जिस सॉरी ऑर्गेनिजम्स में, जिस ऑर्गेनिजम्स में अमोनिया जो होगा, यस, जिस ऑर्गेनिजम्स में अमोनिया जो होगा एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट होगा, उसको हम लोग बोलते हैं अमोनोटेलिक। अमोनोटेलिक एनसीईआरटी में बहुत ही कॉम्प्लेक्स तरीके से लिखा हुआ है, मैं फ्लो चार्ट बनवा रहा हूं, बनाते जाना, ठीक है। अमोनिया कहां जिसमें होगा उसको हम लोग क्या बोलेंगे, अमोनोटेलिक बोलेंगे, ठीक है। जिसमें यूरिया होगा, जिसमें यूरिया होगा एक्सक्रीटरी नाइट्रोजनस वेस्ट, उसको हम लोग बोलेंगे यूरियोटेलिक, यूरियोटेलिक। चलो फिर देखो, जिसमें यूरिक एसिड होगा, यूरिक एसिड होगा उसको हम लोग बोलते हैं यूरिकोटेलिक ऑर्गेनिज्म, ऑर्गेनिज्म, ओके, यूरिकोटेलिक, ठीक है। अब देखो स्टूडेंट्स, ये क्वेश्चन है, ये भी आपका क्वेश्चन है। अमोनोटेलिक किसको बोलते हैं, यूरियोटेलिक किसको बोलते हैं, यूरिकोटेलिक किसको बोलते हैं, ठीक है। नाउ अब देखो, अमोनिया जो होता है स्टूडेंट्स, अमोनिया जो होता है हाईली सॉल्यूबल होता है, दैट मींस ये, ये NH3 डिसॉल्व हो जाता है वाटर के साथ और ये बना देता है NH4 प्लस, ठीक है। ये कभी आपके एग्जाम में आ जाता है, आ सकता है। अमोनियम आयन के फॉर्म में एग्जिस्ट करता है, अमोनिया गैस के फॉर्म में एग्जिस्ट नहीं करता, ठीक है। नाउ इसको एक्सक्रीट करने के लिए, इसको एक्सक्रीट करने के लिए ह्यूज अमाउंट ऑफ वाटर चाहिए, ठीक है। ये तुरंत इसको स्टोर नहीं कर सकते ना, इसको तुरंत बॉडी से डिफ्यूज करके बाहर निकालना होता है, ठीक है। तो बहुत ज्यादा वाटर लगता है, ठीक है, it needs huge amount of water. लेकिन वही यूरिकोटेलिक जो है, ठीक है, पक्षियां देखते हो आपके शर्ट पे कभी ऊपर से पिच, ठीक है, कभी बाल पे पिच आता है, ठीक है, वो जो पिच पिच आता है आपके बॉडी पर या बाल पर देखे हो, वही एक्चुअली क्या है, उसमें यूरिक एसिड रहता है, ठीक है। तो यूरिक एसिड के एक्सक्रीशन के लिए, यूरिक एसिड के एक्सक्रीशन के लिए बहुत ही कम अमाउंट ऑफ वाटर लगता है। यूरिक एसिड के एक्सक्रीशन के लिए बहुत कम अमाउंट ऑफ वाटर लगता है, ठीक है। तो इसको अरेंज करें, यस, इसको ह्यूज वाटर लगेगा, ह्यूज वाटर, ह्यूज वाटर लगेगा। फिर इसको मॉडरेट लगता है, इसको मॉडरेट लगता है, मॉडरेट लगता है, इसको मिनिमम लगता है, इसको सबसे कम लगता है। तो इसको सबसे कम लगता है स्टूडेंट, ऐसा क्यों? सो, ये पानी का बहुत कम वेस्टेज कर रहा है, ये पानी का बहुत ज्यादा वेस्टेज कर रहा है, ये मॉडरेट वेस्टेज कर रहा है, ये सबसे कम कर रहा है। That means इसको हम लोग बोल सकते हैं water conservation. Yes, water conservation. यहाँ एमसीक्यू आपका बन सकता है, ये पोटेंशियल पॉइंट है जहाँ एमसीक्यू बन सकता है। वो, वो पॉइंट हम डिस्कस करते जाएँगे जहाँ पे नीट वाले आपको कंफ्यूज कर सकते हैं। इसको यूज ना, अब ऑर्डर के फॉर्म में अरेंज कर दें तो ये ऐसे होगा, किसको सबसे ज्यादा, ये भी आपको एमसीक्यू बना सक, दे सकता है क्योंकि एनसीईआरटी में लिखा हुआ है, इसको सबसे ज्यादा, इसको सबसे कम, बीच वाला को बीच में रहेगा, तो आपको कभी ये अरेंज करने को दे सकता है, यस, डिसेंडिंग ऑर्डर में। चलें थर्ड, टॉक्सिसिटी की बात करें, टॉक्सिसिटी की बात करें तो ये हाईएस्ट होता है, हाईएस्ट टॉक्सिक, और ये वाला लीस्ट टॉक्सिक होता है। That means इसको भी हम लोग टॉक्सिसिटी के फॉर्म में इस तरह से अरेंज कर सकते हैं। यस, चलें आगे देखें, एग्जाम्पल, एग्जाम्पल, एग्जाम्पल की अगर हम लोग बात करें, अगर एग्जाम्पल की हम लोग बात करें तो देखो इसका ट्रिक है हमारा आरबीआई। आरबीआई मतलब रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, ठीक है। लेकिन हमारा यहाँ पे क्या हो जाएगा, आर से हो जाएगा आपका रेप्टाइल्स, रेप्टाइल्स, बी से हो जाएगा आपका बर्ड्स, और आई से हो जाएगा इंसेक्ट्स, आई से हो जाएगा आपका इंसेक्ट्स, ठीक है। इसका ट्रिक जो हो जाएगा आपका हो जाएगा मैम, मैम में क्या हो जाएगा, यस मैमल्स, मैमल्स, ए से हो जाएगा आपका एम्फीबियन, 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 और दूसरे एम से हो जाएगा आपका yes marine fishes, marine fishes, ठीक है। यहाँ पे देखो, यहाँ पे ट्रिक मैं क्यों नहीं दे रहा हूं, क्योंकि यहाँ पे कॉमन सेंस है। कॉमन सेंस क्या है, इसको बहुत ज्यादा वाटर लग रहा है, इसको बहुत ज्यादा वाटर लग रहा है, तो मेनली क्या होगा, aquatic organisms like aquatic molluscas. Example तो बहुत है पर जो एनसीईआरटी में दी है हम वही याद करेंगे। एक्वाटिक मोलुस्काज और टैडपोल। टैडपोल क्या है भाई, टैडपोल क्या है, लार्वा का लार्वा है, ये एम्फीबियंस का लार्वा है। तो यहाँ पे देखो आपको एग्जाम में कंफ्यूज किया जाएगा, ठीक है। एम्फीबियंस जो होता है टैडपोल फॉर्म जब रहता है तब वो कैसा रहता है, मोनोटेलिक, लेकिन जब बड़ा हो जाता है, जब एडल्ट हो जाता है तब वो हो जाता है क्या, यूरियोटेलिक। समझ में आया, ये कंफ्यूजन है, ठीक है। फिर तुम्हारा एक्वाटिक फिशेस, एक्वाटिक फिशेस, ठीक है, वो सब क्या होगा यहाँ पे। सो स्टूडेंट्स आपको मैंने बता दिया nitrogenous waste, आपको तीन तरह का बताया, एक ammonia, urea, uric acid. Ammonia हुआ तो अमोनोटेलिक, यूरिया हुआ तो यूरियोटेलिक, यूरिक एसिड हुआ तो यूरिकोटेलिक, ठीक है। सो मैक्सिमम वाटर किसको लगता है? अमोनिया को। लिस्ट किसको लगता है? Uric acid. ये क्या हो गया? Method of water conservation. Toxicity की बात करें तो हाईएस्ट इसकी होगी, लिस्ट इसकी होगी। एग्जाम्पल्स आपका ट्रिक है, फटाफट नोट डाउन करो, फटाफट नोट डाउन करो स्टूडेंट्स, आगे बढ़ते हैं हम लोग। Yes please note it down. हाँ, ग्रीन ग्लैंड का प्रॉन होगा रोशन, ग्रीन ग्लैंड का प्रॉन होगा, ग्रीन ग्लैंड का प्रॉन होगा, फटाफट नोट डाउन करो। नोट डाउन हो गया? यस, नोट डाउन हो गया, आगे बढ़े। ओके कोमल, डन। <clears throat> अच्छा, यहाँ पे कुछ किसी, किसी को डाउट हो रहा था ग्रीन ग्लैंड के बारे में, मैंने ग्रीन ग्लैंड क्या क्या लिखा है। यस, ग्रीन ग्लैंड का प्रॉन होता है, ठीक है स्टूडेंट्स। यहाँ पे कुछ प्रोटोनेफ्रिडिया के बारे में एनसीईआरटी में कुछ और भी लिखा हुआ, वो भी मैं आपको लिखा देता हूँ, ठीक है, समझा देता हूँ। यस, थोड़ा सा कुछ पॉइंट छूट गया है प्रोटोनेफ्रिडिया के बारे में। प्रोटोनेफ्रिडिया, ठीक है ना। प्रोटोनेफ्रिडिया की अगर हम बात कर रहे हैं, आपको मैंने बताया ये कहाँ पाया जाता है, प्लेटी हेलमिन्थिस में, प्लेटी हेलमिन्थिस में। ये तो आपके ट्रिक में था, लेकिन कुछ और जगह भी आपके एनसीईआरटी में एग्जांपल लिखा, वो भी याद करना है आपको। यस, ये रोटिफर में भी पाया जाता है। यस, ये सिफेलोकॉर्डेट्स में भी पाया जाता है, सिफेलोकॉर्डेट्स और, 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 और प्लेनेरिया में भी पाया जाता है, प्लेनेरिया में भी पाया जाता है। नाउ प्लेटी हेलमिन्थिस जो होता है, प्लेटी हेलमिन्थिस जो होता है उसमें क्या पाया जाता है, प्रोटोनेफ्रिडिया। प्रोटोनेफ्रिडिया का प्राइमरी फंक्शन जो है, ठीक है, मेन फंक्शन क्या होता है, ऑस्मोरेगुलेशन। इसका मेन फंक्शन जो होता है स्टूडेंट्स, ऑस्मोरेगुलेशन होता है। यस, प्राइमरी फंक्शन क्या होगा, ऑस्मो रेगुलेशन। ऑस्मो रेगुलेशन क्या है? देखो, बॉडी के फ्लूइड में, बॉडी के अंदर जो फ्लूइड है उसका गाढ़ापन, ठीक है, उसको मेंटेन करना, उसको हम लोग बोलते हैं ऑस्मो रेगुलेशन। बॉडी के अंदर जो हमारे फ्लूइड है ना, जैसे हमारे ब्लड की ऑस्मोलिटी के अबाउट साढ़े तीन सौ लगभग होती है, तो वो जो गाढ़ापन है, ऑस्मोलिटी है, उसको मेंटेन करना, उसी को हम लोग बोलते हैं osmo regulate regulation. That means body के अंदर जो फ्लूइड है उसके अंदर आयंस का कंसंट्रेशन, सॉल्यूट का कंसंट्रेशन मेंटेन करना। ज्यादा अगर आप ज्यादा खा लिए हो नमक तो नमक को बॉडी से बाहर निकाल देना, ठीक है, या अगर कम हो तो जो बॉडी में स्टोर है वहां से ले जाके ब्लड में डाल देना, इसको हम लोग बोलते हैं ऑस्मो रेगुलेशन। That means body के अंदर जो आपका फ्लूइड है उसको सॉरी, बॉडी के अंदर फ्लूइड के अंदर जो सॉल्यूट्स है उसको मेंटेन करना, उसको हम लोग बोलते हैं ऑस्मो रेगुलेशन। लेकिन जो बाकी एक्सक्रीटरी ऑर्गन्स मैंने पढ़ाया है आपको, मैल्पीजियन ट्यूब्यूल्स ले लो या किडनी ले लो, सबका जो रेस्ट ऑफ द ऑर्गन्स है उनका दो फंक्शन है, क्या क्या? यस, रेस्ट, रेस्ट ऑर्गन जो आपको मैंने बताया है उनका दो फंक्शन है, क्या? एक होगा आपका ऑस्मो रेगुलेशन, एक होगा आपका osmo regulation and osmo regulation plus दूसरा एक्सक्रीशन, ठीक है, दूसरा आपका होगा एक्सक्रीशन। ओके, सो फटाफट नोट डाउन कर लो, फिर आगे बढ़ते हैं। यस, समझ में आ गया यहां तक? हो गया यहां तक? चलिए आगे बढ़े। यस, <clears throat> देखो आगे का जो टॉपिक है हमारा, थोड़ा सा आपको लीवर के बारे में हमें यहां पढ़ा देना है, क्योंकि यहां बहुत सारे एमसीक्यूज बनते हैं। आपको मैंने बताया लीवर के अंदर जो अमोनिया होता है, लीवर के अंदर जो अमोनिया होता है उसको कन्वर्ट कर दिया जाता है किस में? यूरिया में। नाउ जिस प्रोसेस से कन्वर्ट होता है उस प्रोसेस का नाम है स्टूडेंट्स, उसको हम लोग बोलते हैं ऑर्निथीन साइकिल। अब ये देखो, ये ऑर्निथीन साइकिल अगर एनसीईआरटी में नहीं दी हुई है लेकिन एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है, तो पूछा जाएगा ऑर्निथीन साइकिल कहाँ होता है, तो आप बोलोगे कहाँ होगा भाई साहब? लीवर में होगा। इससे क्या होता है? अमोनिया चेंज हो जाता है यूरिया में, अमोनिया चेंज होता है यूरिया में। समझ में आया? ऑर्निथीन साइकिल कहाँ होता है? लीवर में होता है। इससे क्या होता है? अमोनिया यूरिया में चेंज होता है। सिंपल। चलो अब देखो यूरिया जो है उसका फॉर्मूला अगर आपको याद हो, C O N H two NH2। अगला क्वेश्चन क्या बन रहा है, तो यूरिया के थ्रू, यूरिया के थ्रू कौन सा कौन सा वेस्ट बाहर निकलता है? यस, CO2 plus ammonia, दोनों चीजें एक्सक्रीट होती हैं। Third, one molecule of CO2 plus दो मॉलिक्यूल ऑफ अमोनिया। इतना डिटेल में एमसीक्यूज आ सकते हैं, ठीक है। ये एनसीईआरटी को डिकोड किया गया, सब चीज एनसीईआरटी में है, लेकिन अगर आप पढ़ोगे तो आपको नहीं दिखेगा। चलो अब देखो, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे ब्लड जो है अमोनिया वाला, अमोनिया रिच जो ब्लड होता है वो आता है यहाँ पे। यस, किससे? By means of hepatic artery, by means of hepatic artery, या और भी जो आर्टरीज होंगी ये अमोनिया रिच ब्लड लेके आएँगे। लेकिन जब अमोनिया, अमोनिया ये कन्वर्ट कर देगा यूरिया में, अमोनिया को यूरिया में कन्वर्ट कर देगा, that means यहाँ पे यूरिया है, और इस वेन का नाम है स्टूडेंट्स क्या? हिपैटिक वेन। इस वेन का नाम क्या है? हिपैटिक वेन, ठीक है। तो देखो अब ये हिपैटिक वेन, अब ये हिपैटिक वेन, ठीक है, फिर चल जाएगा कहाँ पे? मेन सर्कुलेशन में, ठीक है, ये पूरा ब्लड है। अब फिर यहाँ से कुछ ब्लड जो होगा, कुछ ब्लड चल जाएगा कहाँ के, कहाँ पे? यस, किडनी के पास, by means of renal artery, ये ब्लड, ठीक है, ये ब्लड यहाँ से फिर रिटर्न जाएगा फिल्टर होके यहाँ पे, कहाँ? ब्लड पूल में। ये मैंने सारे बॉडी का ब्लड बना दिया, ये ब्लड पूल है। तो ये कौन लेके आया? यस, रीनल आर्टरी, और ये क्या है? रीनल वेन। मैं जो इतना आपको चित्र बना रहा हूं, डायग्राम बना रहा हूं, सिर्फ दो चीज समझाने के लिए, ठीक है। जब क्वेश्चन आता है, जब क्वेश्चन आता है maximum amount of, maximum concentration of urea कहां रहता है, स्टूडेंट्स ऑप्शन देखते हैं, अगर रीनल आर्टरी फटाक से टिक, या रीनल वेन उस पर फटाक से टिक मार देते हैं। यस, अरे भाई रीनल आर्टरी है, वही तो होना चाहिए ना, मैक्सिमम अमाउंट ऑफ यूरिया वही तो होना चाहिए ना, आप लोग भी करोगे, ठीक है। देखो, और दूसरी बात ये देखो, जब, जब यूरिया का प्रोडक्शन यहां पे हो रहा है तो मैक्सिमम अमाउंट ऑफ यूरिया कहां होना चाहिए? यहां पे ना। ये तो यूरिया यहां पे जाके बाकी ब्लड से मिलके तो डाइल्यूट हो जा रहा है ना, तो यहां पे यूरिया कंसंट्रेशन ज्यादा होगा या यहां पे ज्यादा होगा बताओ? ए पॉइंट पे यूरिया कंसंट्रेशन ज्यादा होगा या बी पॉइंट पे यूरिया कंसंट्रेशन ज्यादा होगा? फटाफट ऑप्शंस आंसर करो, ठीक है, फटाफट आंसर करो। ए पे ज्यादा होगा या बी पे? यस, यूरिया कंसंट्रेशन ज्यादा कहां पे होगा, ए पे या पे बी पे? यस कोमल, मृण्मय, बाकी लोग को क्या नहीं समझ में आया? ए पे होगा या बी पे? फटाफट बोलो।
ए पे होगा या बी पे? फटाफट बोलो, बाकी लोग सो रहे हैं। चलो, सो क्वेश्चन हमारा सॉल्व हो गया। मैक्सिमम, मैक्सिमम यूरिया कहाँ होगा? हिपैटिक, हिपैटिक वेन में, ठीक है। मैक्सिमम यूरिया कहाँ होगा? Hepatic point, yes. Minimum, minimum, minimum urea कहाँ होगा? यूरिया कहाँ होगा? रीनल वेन में, यस, रीनल वेन में। कहाँ होगा? रीनल वेन में। फटाफट नोट डाउन करो डायग्राम को, फिर हम आगे बढ़ते हैं। प्लीज नोट डाउन फटाफट, नोट डाउन करो फटाफट, आगे बढ़ते हैं। यस, फटाफट नोट डाउन कर लो, आगे बढ़ते हैं। चलो, I think आप लोग का नोट डाउन हो गया है, ठीक है। सो स्टूडेंट्स, ये डायग्राम आप जो देख रहे हो ये क्या है? किडनी है। थोड़ी देर में इसका डिटेल मैं आपको बताने वाला हूं। ओके, now ये हम वीडियो देखने की कोशिश करते हैं, इससे समझने की कोशिश करते हैं एक्चुअली है क्या human excretory system. Okay, so students, ये आप देख रहे हो, ये आपको किडनी दिख रही है, ओके, और फिर ये आपका जो आ रहा है पाइपलाइन, ये आपका यूरेटर है, ओके। फिर आप किडनी का क्रॉस सेक्शन देख रहे हो, पेरीफेरी में आपका ये कॉर्टेक्स दिख रहा है, ओके। ये जो अंदर की तरफ है मेडुला है, अभी आपको इसका डिटेल बताऊंगा। ये आप देख रहे हो जो वेन है आपका, ये ब्लू इस कलर का, ये आपका रीनल वेन है, okay. Now okay, renal vein को रिमूव करते हैं हम लोग यहां से, इसको हम लोग रीनल वेन को, अब ये देखो देख रहे हो आप रीनल आर्टरी, इसको भी रिमूव कर दिया, ये आपका किडनी दिख रहा है आपको टोटल, ओके। Now ये चीजें क्या है मैं आपको बताता हूं। ये आप समझो जस्ट ये यूरेटर है, ओके, और फिर यूरिन जो फॉर्म होगा कलेक्ट होता है कहां पे आके, यूरिनरी ब्लैडर में। चलो अब ये वाला डायग्राम आप देखो, ये एक्चुअली आपका है क्या, होल एक्सक्रीटरी सिस्टम, ठीक है। होल एक्सक्रीटरी सिस्टम में आपका क्या है, one pair of, one pair of kidney है, ये किडनी है आपका, ये किडनी है, ठीक है, ओके। Now ये देख रहे हो आप, यस आर्टरी है, ये आर्टरी है रीनल आर्टरी, और ये यहाँ पे वेन है रीनल वेन, यहाँ पे रीनल वेन। एक चीज आप देखो इस डायग्राम से, इस डायग्राम से आपको अगर दिखेगा, यस राइट किडनी जो है, राइट किडनी है स्लाइटली लोअर लेवल पे है। क्यों? क्योंकि, क्योंकि यहाँ पे एक ऑर्गन होता है जिसको हम लोग बोलते हैं लीवर, ओके। राइट साइड में जो होता है, राइट साइड में जो होता है स्टूडेंट्स लीवर होता है, इसीलिए right kidney at lower level होती है in comparison to the left kidney. समझ में आया? फिर ये देखो आपका यूरेटर है, ये यूरेटर है और ये आपका यूरिनरी ब्लैडर है, ठीक है। जरा।